चलिये से बीच एक और बड़ी ख़बर की बात कर लेते हैं पियम मोदी आज नए संसद भवन का भूबी पूचन करेंगे दोपहर एक बचे नए संसद भवन की रूप रेखा नई नीव तयार की जाएगे लोग सभा स्पीकर ओम बिर्ला मौजूद रहेंगे इस कारक्रम में नौस्तो एकतर करोड उपे में ये भवन बंकर तयार होगा लागत की खीमत है दोजार बाइस तक निर्मान पूरा होने का प्रस्ताव भी रखा गया है और 2022 तक ये माना जा रहा है कि नया संसर्भवन पूरी तरह से तयार हो गया है फॉस्ट लूप इसका सामनी आया है त्रिभुज क्याकार का ये होगा नौसो एकरतर करोड की लागत से जिस तरीके से फिलाल की प्लानिंग है बहुत ही खुप्टूरत संसर्भवन यानि की लोकतंत्र का मंदिर बंकर तयार हो जाएगा तो पहर एक बचे संसर्भवन की नीव रखे जाएगी प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी के हाथो ये शुब कारे होना है पिल्कुल और टाजर लिम्टेट्स को इसके जिवेदारी दी गई है दो हजार बाइस तक ये जो नया संसर्भवन है ये बंकर तयार हो जाएगा ये पुराने संसर्भवन से कहीं जादा भव्वे होने वाला है और दो पहर एक बचे प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी शुड़ अन्यास भूंपुजन करने के लिए पहुचेंगे इसके बाद प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी वहां मौजूद लोगों को संबोधित भी करेंगे चुकि नया भवन बन रहा है आधुनिक सुविधाइस में होंगी आप हर तरह से सुविधा वहां पर पहुचने वाले गणमाने सदस्यों के लिए रखी जाएंगे और साथी साथ क्या खासियत होंगी वह आपके टीवे स्क्रीन पर हम दिखा भी रहे हैं लोगतन् करेंगे लोगतन्तर के मंदर के निर्मान की नीव रखने की तैयारी है कारेक्रम क्या कुछ रहने वाला है दिन भर दिखेंगे लगबाग बारा पैटालिस पेर जो आप कह सकते हैं जो इसका भूमी पूजन है वो प्रधान मंत्री नरेंद मोजी स्वहम करेंगे कुछ प्रधान मंत्री बारा बचकर पैटालिस मिट पर करेंगे जी नजरा बना के रखेंगा रजट आगे जो भी अपडेट आएगा ताज़ा तस्वीरे मिलेंगी दर शकों तक सबसे पहले हम पहुंचे